बिहार में एनडीए के दो सबसे बड़े घटक दल jdu और bjp इन दिनों आमने सामने नजर आती हैं, चाहे वो मुद्दा जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने को लेकर हो या फिर जातिगत जनगणना। इन तमाम मुद्दों पर jdu के नेताओं का कुछ और ही बयान रहता है और bjp नेताओं का कुछ और ही। तमाम तरीके के मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व राज्यसभा सांसद cp thakur जी मौजूद हैं। सर, जिस प्रकार से अभी बिहार में स्थिति बनी हुई है, जब से बिहार में एनडीए गठबंधन की नई सरकार का गठन हुआ है तब से आपस में ही एक दूसरे की खिलाफत, आखिरकार इसके पीछे की वजह क्या है?
नहीं, कोई आफत में जरा भी कुछ गड़बड़ नहीं है, कोई खिलाफत नहीं है। कोई कोई व्यू पॉइंट थोड़ा बहुत डिफरेंस हो जाता है, उसे उसका मतलब खिलाफत नहीं। और कोई bjp में और उसमें दोनों पार्टी में कोई डिफरेंस नहीं।
आखिर फिर राजनीतिक जानकार ऐसा क्यों मानने लगे हैं कि एक दूसरे को नीचा दिखाने की होड़ अब एनडीए गठबंधन में शुरू हो गई है?
नहीं, नहीं, इसमें नीचा क्या दिखाना है? दोनों पॉलिटिकल पार्टी है, दोनों लड़ा है। उसमें एक विंग का जो हेड है वो प्राइम मिनिस्टर है, एक विंग का हेड है सो चीफ मिनिस्टर है, तो इसमें नीचे क्या दिखाना है?
सब कुछ संतुलित ही चल रहा है।
सब संतुलित चल रहा है और सब अच्छे पोस्ट पर दोनों आदमी हैं। अब इसमें लड़ाई का क्या सवाल उठता है? कुछ
बिहार में आप सभी को जिस तरीके से जनता ने समर्थन दिया है, जनता को उम्मीद है कि इस समर्थन के बाद अब जो पार्टियां जीत कर आई हैं सरकार में वो बिहार का विकास करेंगी, बिहार का भला करेंगी। लेकिन जब आपके ही घटक दल अगर इसके खिलाफ जाकर बयानबाजियां करेंगे, इशारा आप समझ रहे हैं, तो फिर जनता तो गुमराह होगी ना सर?
नहीं, जब जनता का काम कर रही है, दोनों पार्टी मिल के काम कर रही है, कोई कोई कुछ कभी कोई चीज़ याद करा दे सरकार को तो कोई बड़ी बात नहीं है।
बड़ी बात नहीं है। अच्छा चलिए, एक और छोटा सा इसमें सवाल मेरा ये रहेगा कि अब राजनीतिक जानकारों की तरफ से यह सवाल है कि आखिरकार jdu को पेट में इतना दर्द क्यों होने लगा है?
नहीं, jdu को काहे के लिए दर्द होगा?
कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांग की जा रही है।
नहीं नहीं, वो सब कुछ नहीं है। jdu माने रूलिंग पार्टी में रूलर है वो, माने हम लोग दोनों पार्टी मिलके रूल कर रहे हैं, लेकिन हेड तो वही है, हेड bjp नहीं है, हेड तो वही है। इसलिए कोई ये बहुत ज़्यादा चिंता की कोई बात नहीं है। दोनों पार्टी में कोई गड़बड़ नहीं कुछ।
तो सर, क्या आपको लगता है कि एनडीए गठबंधन में कोऑर्डिनेशन कमेटी की जो मांग की जा रही है उसकी जरूरत है?
कोऑर्डिनेशन कमेटी का ज़रूरत पता नहीं, काम धाम ठीक हो रहा है, इसलिए क्या ज़रूरत है अभी मांगने की जो।
ये jdu की तरफ से ही मांग उठाई गई है।
अच्छा, ना ना ठीक है, अभी कोऑर्डिनेशन कमेटी बना सकते हैं लोग, चाहे तो बना सकते हैं, दोनों पार्टी है, मन हो तो बना के डिस्कस करे, कोई ज़रूरत का भी कुछ नहीं।
हम बताते हैं आपको, इसके पीछे की वजह यह बताई गई थी कि बिहार के विकास के लिए रणनीति तय करना बेहद आसान हो जाएगा, सभी पार्टियों के बीच में एक कोऑर्डिनेशन कमेटी रहेगी, तो साथ ही साथ जितने भी नेता हैं उलूल जुलूल की जो बातें कर देते हैं, बयान दे देते हैं, उस पर भी अंकुश लगाया जा सकता है। तो क्या इसके मद्देनजर आपको लगता है कि बिहार में विकास करना हो या फिर जो बयानबाजियां चल रही है इसको रोकथाम के लिए जरूरत है?
बयानबाजी देखिए, ये डेमोक्रेसी है, ये डिक्टेटरशिप नहीं है। इसमें हर एक आदमी को हक है बोलना, समझे ना, चाहे पार्टी में हो, और पार्टी भी इस पर मुंह किसी को दबा नहीं सकती है। तो इसलिए ये कोई विषय नहीं है, वो विषय लेकर के कोई डिफरेंस नहीं हो सकता है। और हम लोगों के पार्टी का, चाहे दोनों पार्टी के लोग, कोई ऐसा काम करिए नहीं रहा है कि जिसको स्टेटमेंट ज़्यादा इधर उधर देने का ज़रूरत है, सो नहीं है, वैसा कुछ नहीं है।
आखिरी सवाल थोड़ा सा पेचीदा है, चिराग पासवान को लेकर है। bjp कहती है कि चिराग पासवान एनडीए गठबंधन के हिस्सा है, jdu मानने को तैयार नहीं है। अब ये विरोधाभास किस कदर जाएगा?
अब ये तो जो कहते हैं कि गठबंधन है में है, और जो कहते हैं नहीं है, तो उनको जाके उनके यहाँ मनाना चाहिए क्या ये गठबंधन में यही होगा तभी ना होगा। पहले तो उनको टाइम थोड़ा दे दीजिए। जो कहते हैं गठबंधन में हैं, चिराग कहते हैं कि गठबंधन में हैं, और ये कहते हैं कि बाहर है, तो गठबंधन में jdu कहते हैं बाहर है,
jdu कहती है कि बाहर है, लेकिन इसमें bjp कहने लगी है कि नहीं, अब भी वो एनडीए गठबंधन के हिस्सा है। bjp नेताओं का बयान सामने आया है।
ठीक है, वो है हम लोगों में है, वो तो हमारे पार्टी में है ही है, गठबंधन में है वो। थोड़ा बहुत झगड़ा उगड़ा हो गया, वो ठीक हो जाना चाहिए,
अब तक सब कुछ सुलह हो जाना चाहिए,
सुलह होना चाहिए। हाँ, सुलह हो जाएगा, सुलह हो जाएगा। उनके जो चाचा हैं, बुजुर्ग आदमी हैं, अब वो मिनिस्टर हो गए, ये नहीं हुए, थोड़ा बहुत हो गया, यंग आदमी हैं, कुछ बोल दिए, लेकिन इसमें समाप्त होना चाहिए इसको।
ये समाप्त हो जाना चाहिए था। तो अब एनडीए में अब भी सब कुछ ठीक ठाक ही है,
हाँ, सब चीज़ ठीक ठाक है। एनडीए
कहीं कोई दर्द नहीं है किसी के पेट।
नहीं, कोई दर्द नहीं है, एनडीए में कोई दर्द उर्द नहीं है, कोई झंझट नहीं है।
चलिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो जिस प्रकार से एनडीए गठबंधन को लेकर के चर्चाएं तेज हो गई थी कि आखिरकार jdu के पेट में इतना दर्द आखिर क्यों होने लगा है, क्यों jdu bjp की खिलाफत करने लगी है, क्या jdu के विधायकों की जो घटते हुआ क्रम है उसके मद्देनजर jdu ज्यादा खफा है या फिर jdu कुछ बड़ी रणनीति की तलाश में है। फिलहाल इस पर पूर्ण विराम लगाते हुए bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व राज्यसभा सांसद ने स्पष्ट कर दिया है कि jdu क्या कुछ करेगी वो jdu की रणनीति है, लेकिन फिलहाल एनडीए गठबंधन में अभी सब कुछ ठीक ठाक ही है। आगे की रणनीति को लेकर हमारी भी नजरें बनी रहेंगी, जैसे ही कोई भी खास अपडेट हम तक पहुंचेगी हम जरूर लेकर आप तक पहुंचेंगे। आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.